हेई एविवन वेल्कम टो आर्वीटी लॉर्णिंग चैनल तो जैसे आज हमारा टॉपिक है म्यूचिल फंद्स म्यूचिल फंद्स का नाम सुनते ही माइन में अड्रोडाइजमेंट आजाती है कौन सी म्यूचिल फंद्स सब्जेक्ट मार्केट रिस्क प्लीज रीड ओल तो ये अड्रोडाइजमेंट कोड सब फॉलो करना ही पड़ता है और आज इस लेक्टर में हम लोग कवर करने वाले हैं म्यूचिल फंद्स की मीनिंग उसके अड्वांटेजिस एंडिसद्वांटेजिस एंड टाइप्स तो चलिए स्टार्ट करते हैं मीनिंग से तो यह क्या है यह एक ऐसी इंवेस्मेंट स्कीम है जिसको प्रोफेशनल एक्सपर्ट चलाते हैं यानि वो कौन है असेट मैनेजमेंट कमपनी उनको चलाती है इन फंद्स को and it is a mechanism of pooling the funds of people and invest their money in equities, bonds और other securities अभी यहां पर क्या हो रहा है फंद्स की pooling हो रहे हैं यानि एक जगा पर funds क्या हो रहे है? पूल हो रहे है यानि जमा हो रहे हैं उसके बाद उन फंद्स को क्या किया जाता है? diversify किया जाता है हर अलग-अलग funds में अलग-अलग scheme में फिर उन्हें लगाया जाता है funds को तो यह funds का क्या हो रहा है diversification हो रहा है कहां-कहां पर लगते हैं equities में लग सकते हैं bonds में लगते हैं other securities में लगते हैं जिसे अगर हम लोग को क्यों करने हैं अगर हम share market के बारे में सूचते हैं तो share market में हमें amount अच्छा कसा चाहिए रहेगा और उसके बाद अगर एक share purchase करना है तो उसकी value देखने परेगी अगर share की value example अगर 10,000 है तो मैं वह एक share कैसे purchase करें तो इसके वज़े से यह mutual fund की scheme है यानि वहाँ पे अभी हर एक जो भी person है उसका 11,000 example आ रहे है इस 11,000 आके आके finally 10,000 complete होते हैं वह amount complete हो जाता है and finally उन्हें इसे invest किया जाता है एक्यूटी में या और ऐसे ही debt funds में कहां पे भी housing funds में वहाँ पे mutual fund ऐसे work करते हैं यानि investor की money को pool किया जाता है जमा होते हैं पैसे और बाद में होने तो यह है इसकी meaning next है advantages and disadvantages अगर कोई चीज के advantages हैं तो disadvantages भी होते ही है mutual fund की cases में भी क्या है first advantage है expertise management हमें यहां पर क्या मिल रहा है expertise management मिल रही है यानि asset management company है properly उसको manage कर रही है people say experts है बट दूसरी जगह पर disadvantage वैसे कि इसे पूर planning है यानि proper planning में होती है ला and investment होती जाती है तो यह क्या है disadvantage बन जाता है यानि प्रॉपर ली investment नहीं हो पाती है तो यह क्या बन जाता है disadvantage बन जाता है है वैसे ही सेकंड है गूड रिटंस अभी गूड रिटंस यहां पर एक एडवांटेज यानि अच्छा कासा रिटंस मिल जाता है मूजर फ़न की स्कीम में कोई इंबेस्ट कर रहा है यानि 10 20 30 परसंट तक आपको अच्छा कासा रिटंस मिल जाएगा अगर हम लोग सेविंग टाइम तक और दूसरे अगर हम लोग प्रॉपर्टीज और में इंवेस्ट करते हैं गोल्ड वगेरा में इंवेस्ट कर रहे हैं तो उनके अप्डाउंस की रिस्क वगेरा तो यह इनके डिसाडवांटेज है वैसे यहां पर एडवांटेज मूचल फंड के कैस में क्या है ह हमें हाई ब्रोकर यिश्प करनी पड़ यह कंशन पे करनी पड़ती है मैसे दो असेट मैनेजमेंट कंपनी इनक पूरे funds को क्या करती है, manage करती है और उसके बार जो भी returns आते हैं उसका कुछ 1% वो लेगी और बाकी returns हमें मिल जाते हैं बट अगर हम लोग को हम frequently buy and sell कर रहे हैं तो वो time पे हमें brokerage pay कर नहीं पड़ती है, commission pay कर नहीं पड़ती है तो वो time पे यह हमारे लिए disadvantage बन जाएगा and third advantage है diversification यानि हमारे fund को अच्छा कासा diversification किया जार है, हर एक place पे क्यास की अज़र है, उसको हो जार है and दूसरे तरफ से disadvantage है कि losing focus यानि focus नहीं हो पार रहा है कि कौन से areas में करना जादा advantageable है कौन सा disadvantageable है तो focus proper नहीं हो पाता है sometimes तो वो हमारे लिए disadvantage बन जाता है and fourth है liquidity तो easily liquidate है हमें जब चाहे हम sell कर सकते हैं जब चाहे purchase कर सकते हैं तो liquidation है, easily cash में convert कर सकते हैं वैसे disadvantage का है, quick sale less return, तो हमें जल्दी जल्दी के sell करने के चकह में returns क्या होते हैं, कम होते हैं यानि इफ मुझे money की need है तो मुझे redemption करना है, यानि selling करनी है तो वो time पे loss भी चल रहा है वो case में भी mutual funds को क्या करना पड़ता है उनको sell करना पड़ता है and particular amount pay करते हैं तो हमें वो time पे क्या होता है loss होता है, less written आते हैं तो ये एक हमारे लिए क्या बन जाएगा disadvantage बन जाएगा तो ये advantages भी हैं, तो कुछ disadvantages भी है next हमारा topic है types types अलग-अलग based है जिसे first based on structure है तो structure के base पे open ended funds है और close ended funds है अभी open ended funds क्या होते हैं? वो funds हैं जो purchase किये जाता है कौनसे बी डे पे anytime हम लोग purchase कर सकते हैं हम लोग ये scheme purchase कर हैं और उसमें liquidity भी क्या होती है? high होती है, यानि हम लोग easily क्या कर पाते है? sell and purchase कर पाते हैं easily cash में convert कर पाते हैं liquidity है and redemption भी हम लोग anytime कर सकते हैं any day कर सकते हैं तो ये open ended की scheme में होता है वैसे ही दूसरे तरफ close ended scheme opposite है यानि purchase हम लोग particular offer के टाइम पर ही कर पाएंगे offer आया तो हम लोग को purchase करेंगे नहीं तो नहीं हो सकता and उसमें liquidity भी क्या है close ended में liquidity भी बहुत low है यानि हम लोग बहुत मतलब यहां पर liquidity भी क्या है बहुत low है यानि easily हम लोग money को money में convert नहीं कर पाएंगे and redemption भी क्या होता है आपर maturity date पर redemption due date पर ही किया जाता है यानि selling due date पर ही होगी anytime हम लोग any day पर हम लोग selling नहीं कर पाएंगे तो यह scheme थी open ended and close ended scheme उसी तरह है based on investment object विये based पर कौनसी कौनसी scheme है first है dividend yield fund अभी dividend yield fund में क्या होता है investor के funds को dividend highly dividend stocks में क्या किया जाता है invest किया जाता है जहां पर अच्छा कासा dividend उन्हें मिल पाए तो यह होती है dividend yield fund scheme and उसके बाद है equity fund तो यह इन में investment equity shares वगेरा हमें किये जाते हैं अलग-अलग types में shares के types में की जाती है investment यह अगर हम लोग fund purchase कर रहे हैं यह scheme purchase कर रहे हैं तो and debt fund क्या होता है also called as a fixed income securities like debentures government bonds and other securities तो इसमें क्या होता है एक fixed amount हमें मिलता ही है जिस अगर हम लोग debentures वगेरा purchase करते हैं तो interest मिलेगा government bonds में interest मिलेगा securities में interest मिलेगा तो यहां पर return हमारे लिए क्या है fix है तो नहीं बोला जाता है debt funds तो debt funds में हमें return fixed मिलते ही है तो इसलिए बोला जाता है fixed income securities and fourth scheme है hybrid funds जिसमें combination है both equity and debt fund का यानि देखो अगर हम लोग को दोनों में investment होती है यानि क्यूटी में भी होगी debt fund में भी होगी अगर हमें equity से loss हो रहा है तो हमें debt fund से तो फाइदा हो सकता है यानि interest तो मिलेगा ही तो हमारा क्या होगा यह hybrid है यानि balance हो जाएगा हमारी returns का तो equity and debt बोथ में यह क्या combination है hybrid fund का next जो है वो है money market fund money market fund में investment कहां पे की जाती है treasury bills में commercial papers में and certificate of deposit में investment की जाती है money market है क्या यहां पे market instrument के basis पे दो market में डिवाइड किया गया है एक है capital market instrument दूसरा है money market instrument दो टाइप के markets instrument है capital market instrument and money market instrument जो capital market instrument है वो instrument longer period of time के लिए होते हैं यानि अगर हम लोग purchase करेंगे तो हमें more than one year उनको क्या करना पड़ेगा hold करना पड़ेगा and जो दूसरे तरफ money market instrument है वो less than one year तक होते हैं यानि वो हमें less than one year तक हम उनको hold कर पाते हैं तो capital market more than one year and money market less than one year वैसे ही इनका examples क्या है जो capital market में instruments होते हैं वो कौनसे है shares, bonds, debentures हैं तो यह longer period of time के लिए होते हैं for one year more than one year and money market में examples है bills of exchange, T-bills यानि treasury bills तो यह जो money market fund scheme है वो इसमें invest करती है और lesser than one year के period के scheme में and उसमें कौनसी कौनसी investment है, treasury bills scheme, bills of exchange, commercial papers, certificate of deposit, इन सब में investment होती है तो उसे बोला जाता है money market fund scheme नेक्स्ट जो scheme का बेज है other types है, कुछ अलग other types हैं कौन से है, first है tax saving mutual funds, अभी tax saving mutual funds में क्या होता है इसमें हम लोग को क्या मिलती है, deductions मिलती है, तो यह individuals and H.U.S. तो tax saving scheme में advantage है कि हमें benefit मिलता है, ATC के अंदर और deductions मिलते है, ATC के अंदर दूसरा है fund of fund scheme, तो fund of fund scheme में क्या तो होता है, it is a multiple manager investment scheme है, where funds are pooled and invested in different types of funds, यानि अलग-अलग funds में क्या किया जा रहा है, इसमें, मतलब fund में types में क्या invest किया जाता है, यानि example है, यह fund को debt funds and equity funds both में invest किया जाता है, अगर equity fund में market अगर क्या चल रहा है, बहुत down चल रहा है, बहुत expenses है equity fund में, तो क्या हो जाता है, जो equity fund हमारा है, वो convert हो जाता है किसमे debt fund में, यानि debt fund में हमारे, फिर वहाँ से हमें अच्छा कासा इंप्रेस वगेरा मिलता है यानि यहाँ पर क्या हो जा रहा है fund का convert हो जा रहा है equity से debt में या wiser वर्जा debt से equity में भी हो सकता है तो यह है fund of fund scheme में एन उसके बाद एक topic है SIP SIP क्या होता है systematic investment plan है इसमें क्या होता है saving account से fixed amount monthly या quarterly बोला जाता है bank को की deduct होए and deduct किया जाता है bank से, account से and particular fund scheme में वो amount जाता है तो यह एक है SIP बोला जाता है systematic investment plan इफ आपको lecture की PDF चाहिए तो वो नीचे description में link है आप वहाँ पे जाके download कर सकते हैं यह इस thank you take care